हेलो दोस्तों, दोस्तों आज जो टॉपिक में बात करने वाला हूँ जिसका नाम है NDT, non destructive test. दोस्तों एनडीटी मतलब जिसमें कुछ भी टेस्ट करना है आपको, प्रॉपर्टी हो, डिसकंटिन्यूटी हो, डिफेक्ट हो, ब्लो होल हो, कुछ भी कास्टिंग का, बिल्डिंग का, तो नॉर्मल सरफेस में जब आपको ऑब्जेक्ट का कुछ भी दिखता नहीं है, लेकिन है तो उसका अंदर में कुछ प्रॉब्लम है, तो उसके लिए NDT test किया जाता है, नॉन destructive test. दोस्तों जिसमें नॉर्मली चार टाइप का टेस्ट सबसे ज़्यादा यूज होता है एनडीटी के अंदर। Ultrasonic test, magnetic particle test, dry penetration test व liquid penetration test, visible test. सबसे पहले विजिबल टेस्ट से ही शुरू होता है, पहले उसको ऑब्जर्व करना, जैसा विजिबल है, जैसा ये हमारे पास ऑब्जेक्ट है, मैंने विजिबल टेस्ट कर रहा हूँ, देख रहा हूँ उसको चारों साइड से, इसके अंदर डिफेक्ट क्या है। दोस्तों इस सरफेस में डिफेक्ट है तो मुझे पता लग रहा है ये ब्लो होल है, लेकिन इसका इनसाइड में कुछ डिफेक्ट है वो मुझे पता नहीं लगेगा। तो उसको पता लगाने के लिए जो टेस्ट किया जाता है जिसका नाम है NDT, ultrasonic test, magnetic particle test व dry penetration test. Normally surface के लिए विजिबल टेस्ट और लिक्विड पेनेट्रेशन टेस्ट किया जाता है। दोस्तों आज का हमने जो टॉपिक रखा जिसका नाम है ultrasonic testing machine. Ultrasonic testing हमारे पास जो मशीन दिख रहा है दोस्तों, इसका मैक्सिमम कैपेसिटी 15 मीटर्स है। 15 मीटर डेप्थ में कुछ भी डिसकंटिन्यूटी है, डिफेक्ट है, ब्लो होल है, स्लैग है, वो आपको पता करके बता देगा ये है क्या। ये हमारा डिस्प्ले है, आपके सामने दिख रहा है दोस्तों, ये हमारा डिस्प्ले है। डिस्प्ले में अलग-अलग स्विच होता है, जो सेटिंग होता है, जैसा मोबाइल जैसा सेटिंग है, उसको पहले मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ इस लाइन का थ्रू। ये हमारा डिस्प्ले है जिसको सी या कैथोड रे ट्यूब कहता है, ये हमारा डिस्प्ले है। ये जो आपके सामने इसका नाम है इको। इको सेटिंग करना होता है कि कितना इको, जो डिपेंड करेगा थिकनेस के ऊपर और आपका रेंज के ऊपर, कितना रेंज सिलेक्ट किया उस हिसाब उसका थिकनेस क्या है, उस हिसाब से इको तैयार होगा। ये फास्ट इको इनिशियल है, ये लास्ट इको, ठीक है। ये आपका जो डेप्थ है वो ऑब्जेक्ट का डेप्थ शो करता है, फास्ट इको और लास्ट इको। उसके बाद में कुछ भी इको दिखा रहा है मतलब वो डिसकंटिन्यूटी है। फास्ट इको लास्ट इको, उसके बीच में कोई इको दिख रहा है मतलब वो डिसकंटिन्यूटी है। ये डिसकंटिन्यूटी कितना सरफेस से नीचे है, ये हमारा सरफेस है ऑब्जेक्ट का, ये सरफेस से कितना नीचे है, ये साइड से कितना डिस्टेंस में है, ये साइड से कितना डिस्टेंस में, ये सब पता करने के लिए जो टेस्ट किया जाता है जिसका नाम है एंट्री NDT व ultrasonic testing machine. Ultrasonic testing में ये हमारा सेटिंग है, पावर के लिए सेटिंग है, ये हमारा डिफेक्ट है। इसमें three types of probe use किया जाता है जो क्रिस्टल मेटल का बना होता है। क्रिस्टल मेटल क्या करता है, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी और वाइब्रेशन में कन्वर्ट कर देता है। इतना फ्रीक्वेंसी में वो कन्वर्ट कर देता है जो हमको नॉर्मल कंडीशन में हम देख नहीं सकते, इतना फ्रीक्वेंसी है। तो क्या होता है Ultrasonic testing में electrical energy mechanical vibration energy में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ इलेक्ट्रिकल एनर्जी, उसके लिए कौन सा डिवाइस का जरूरत पड़ता है, थ्री टाइप्स ऑफ डिवाइस है। जैसा दैट इज ए प्रोब, इसका नाम है नॉर्मल प्रोब, इसका नाम है T R transmission and receiver probe, और एक होता है जिसका नाम है दोस्तों एंगल प्रोब। ये 60 डिग्री एंगल का बना हुआ है, इसका नाम है। ये थ्री टाइप्स ऑफ डिवाइस जो नॉर्मली अल्ट्रासोनिक मशीन पे टेस्ट किया जाता है। कैसे होता है ये आपके सामने हमने लाइन डायग्राम को था। ये हमारा रिसीवर, मतलब इसके अंदर दो वायर गया है, एक साउंड को ले आता है, वेव वेव को ले आता है और एक में रिसीव करता है। दोस्तों जो वेव वेव होता है उसमें नॉर्मली क्या होता है, थ्री टाइप्स ऑफ प्रोब होता है, मैंने बताया दोस्तों, दिखाया भी था। एक टी आर होता है, एक एंगल होता है, एक नॉर्मल होता है। एक बार नंबर ऑफ इको कितना आएगा, किसमें डिसेंड करेगा, रेंज डिवाइड बाई थिकनेस। दोस्तों जो वेलोसिटी होता है वो वेलोसिटी कैसे होता है, V is equal to F R होता है। क्या होता है, V is equal to, V is equal to F lambda, wavelength है। दोस्तों यहाँ हमको लैम्बडा निकालना है, wavelength निकालना है, तो क्या होगा, V by F, velocity of a echo, जो इस मेटल जो है उसका वेलोसिटी का रेंज क्या है, साथ साथ उसका फ्रीक्वेंसी क्या है, ये दोनों नॉर्मली मशीन में सेट किया जाता है। इसमें से हमको wavelength निकल के आ जाएगा, जो wavelength के थ्रू हमारा वाइब्रेशन होने वाला है। ये नॉर्मल सेटिंग है, इसमें हमने आपको दिखाया ये लाइन के थ्रू। इसके बाद मैं मशीन पे दिखाऊंगा, उसके बाद दोस्तों इसको स्टेप बाय स्टेप मैं प्रैक्टिकल करके भी दिखाने वाला हूँ। नॉर्मल प्रोब कैसे इंडिकेट करता है, टीआर कैसे इंडिकेट करता है, एंगल प्रोब कैसे इंडिकेट करता है, डिफेक्ट। तो डिफेक्ट जैसा ये डिफेक्ट है, ये डिफेक्ट जो है ये डिफेक्ट है जो इको के थ्रू पता रहा है। ये हमारा प्रोब है, ट्रांसड्यूसर है, प्रोब है, ये प्रोब ये फ्रीक्वेंसी को मेजर करके आपको बताता है। दोस्तों ये हमारा ऑब्जेक्ट है, आपके सामने दिखा रहा हूँ, ये हमारा मशीन है जिसका नाम है Ultrasonic testing मशीन, जिसका मैक्सिमम कैपेसिटी 15 मीटर है। इसमें अलग अलग मेनू होता है, menu one, menu two, menu three, menu four, menu five, सब अलग दोस्तों, सब कुछ नहीं है, एक अलग अलग सेटिंग है। जैसा जैसा काम करते जाना है वो सेटिंग धीरे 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 समझ में आता है। दोस्तों सबसे ज़्यादा जो यूजफुल सेटिंग होता है और दो और चार सबसे ज़्यादा यूजफुल है, दो और चार, यही है पूरा खेल है। दो और चार पूरा सिस्टम का खेल जो है दो और चार के बीच में ही होता है।
ठीक है दोस्तों, दो चार में क्या होता है, ये इसका सेटिंग है, जैसे कर्सर, ये आपको दिख रहा है कर्सर दोस्तों, ये कर्सर को आपको अप एंड डाउन करना है। देखिए दोस्तों, ये अप एंड डाउन कर रहा है, ये मैं कर्सर को ले जा रहा हूँ। ये किसमें से हो रहा है, ये मेनू नंबर टू से होता है और पाइगोट होना चाहिए तभी जाके काम करेगा। हमारा एक ऊपर उठाना है, देखिए छोटा हो रहा है, ये कर्सर बड़ा हो रहा है, ये कर्सर बड़ा है, ऊपर ले जाना है, ये नीचे डाउन करना है, ये ऊपर ले जाना है। ठीक है, ये मेन मेन सेटिंग होता है अल्ट्रासोनिक मशीन के अंदर। हमने जो डीबी है, डेसिबल, जो फ्रीक्वेंसी में ये ऑब्जेक्ट को रेंज wavelength को चेक करता है, जिसको कहता है डीबी। डीबी जो नॉर्मली माइल्ड स्टील में 51 होता है। इसके बाद हमने जो रेंज सेट करके रखा वो है 116। एक सेट करके सेट ऑब्जेक्ट का थिकनेस के ऊपर डिपेंड करेगा। आपका दो मीटर का ऑब्जेक्ट का थिकनेस है तो दो मीटर का थिकनेस देना पड़ेगा। आपका पचास एम एम का है तो पचास एम एम का देना पड़ेगा। जैसा ऑब्जेक्ट का थिकनेस होगा, जैसा हमारे पास ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है जिसका हाइट जो है हंड्रेड है, हाइट कितना है हंड्रेड है, इसका ये हाइट जो है हंड्रेड है, हमने हंड्रेड के हिसाब से एक सौ सौ लगाया। ये जैसे ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट हमारा पच्चीस एम एम का है तो पच्चीस के एम एम से आपका जो रेंज है उस हिसाब से सेट करना है। मान लीजिए ये आपका ऑब्जेक्ट है एल्यूमिनियम का बना हुआ है, इसको टेस्ट करना है तभी हो जाएगा। सिर्फ आपको रेंज और डीबी चेंज करना पड़ेगा और मेटल का वेलोसिटी चेंज करना पड़ेगा, बाकी कुछ भी नहीं है। जैसा आपको चेंज करना है यहाँ से आपको ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। ये हर चीज़ आपके सामने दिख रहा है मेनू में, कौन सा क्या है, थिकनेस कितना है, हमने देखिए यहाँ थिकनेस लिखा हुआ है जो हमने हंड्रेड देकर रखा इस ऑब्जेक्ट के लिए, डीबी देकर रखा, हर पॉइंट आपको यहाँ मिल जाएगा। ये जो आपके सामने दिख रहा है यह एंगल प्रोब के लिए है लिखा हुआ है, एंगल 45 डिग्री के लिए है, हर पॉइंट आपके सामने आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ हम रेंज दिया हूँ, ये जो दिख रहा है टू फोर नाइन नाइन ये इसका वेलोसिटी है, वेलोसिटी के हिसाब से उसका रेंज दिया रखा हूँ एक सौ सोलह, मतलब उसका हाइट एक सौ सोलह है, यहाँ फाइव नाइन टू जीरो उसका मीटर पर सेकंड वेलोसिटी है, डिले जीरो पे है, डीबी है। इस हिसाब से हर ऑब्जेक्ट में कोई भी ऑब्जेक्ट हो आपके, उसका डिसकंटिन्यूटी निकालना है, डिफेक्ट निकालना है, ब्लो होल निकालना है, तो आसानी से वो सब कुछ संभव है। तो ये आपका ultrasonic testing मशीन के थ्रू मैं इसके जैसा बता लीजिए, मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, ये हमने दो नंबर सेट कर लिया, ये पायोगेट हो गया, इसके बाद ये चार, सबसे ज़्यादा इसी को है। यहाँ दोस्तों सबसे पहले मेमोरी में जाके ए स्कैन करना है, ए स्कैन ये सबसे ज़्यादा है। मेमोरी नंबर दो, मेमोरी नंबर चार, जैसे हमने मेमोरी नंबर ये चार कर दिया, रिकॉल एंटर, ये हमारा इको आ गया, ये इको आ गया। देखिए ये हमारा इको है, ये धीरे धीरे हमारा रेंज के हिसाब से ये चेंज होते चला जाता है। इसका डिस्टेंस कैसे सेट होता है, हमने उसका फॉर्मूला बताया था, जो नंबर ऑफ इको कैसे डिसाइड होता है। नंबर ऑफ इको मतलब रेंज, कितना रेंज रखा वहां लिखा हुआ है हमारा रेंज डिवाइड बाई थिकनेस, वो थिकनेस के हिसाब से ये हमारा echo number one, echo number two, echo number three, ये कोई डिफेक्ट नहीं है। ये सरफेस टकराने के बाद wavelength जो है सरफेस टकराने के बाद रिटर्न गया, उसी का ये सिमेट्रिकल में आपको दिखाया गया।
ये कोई डिफेक्ट नहीं है। डिफेक्ट होगा जैसा इसका बीच में ये छोटा सा आपको दिख रहा है, छोटा सा, ये कर्सर ले आने के बाद पता लगेगा उसके अंदर डिफेक्ट है। अब मैंने दोस्तों इसको चेंज कर दिया, पांच नंबर रिकॉल, देखिए कुछ नहीं है। छह नंबर रिकॉल, सात नंबर रिकॉल, देखिए आ गया। एक बार ये जो चीज है आपके पास इको दिखा रहा है, ये इको क्या है उसको टेस्ट करने के बाद ही पता लगेगा। और कैसा टेस्ट होगा वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये हमने मान लीजिए हमने अभी आ, हमको दो नंबर पे जाना है, माइल्ड स्टील ले रहा हूँ तो उसका दो नंबर है, दो नंबर पे चले गया। दो नंबर पे दोस्तों इसलिए गया है कारण ये जो ऑब्जेक्ट हमारा माइल्ड स्टील है, आपके सामने दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये माइल्ड स्टील का ऑब्जेक्ट है, इसका फ्रीक्वेंसी, इसका वेलोसिटी इस दो नंबर पे सेट करा हुआ है, लेकिन इसको मैं जरूरत ही नहीं पड़ेगा, मैं इसको हटा ही देता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने हटा दिया, ये नया फ्रेश हो गया एकदम, पुराना कुछ भी नहीं है। ये हमारे पास नॉर्मल प्रोब है, ये नॉर्मल प्रोब है, आपके सामने दिखाना नॉर्मल प्रोब है। इसके बाद मैंने इसको रखना है, इसके सबसे पहले लुब्रिकेटिंग ऑयल रखना है व ग्रीस रखना है। इसका कारण यही है जो wavelength है, sound वेव है, वो बाहर ना चला जाए। ये क्रिस्टल है, ये क्रिस्टल है, आपके सामने दिख रहा है, वो क्रिस्टल फिल्म लगा हुआ है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को साउंड के थ्रू मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। जैसे ही रखा है इसमें उसका इको, ये देखिए दोस्तों इको आ रहा है, ये इको आ रहा है, ये इको देखिए यहाँ तीन अलग अलग इको आ रहा है, ये देखिए तीन इको आ गया आपके सामने थे। ये आपका इनिशियल है, ये हमारा फाइनल है, मैं मान के चल रहा हूं ये कुछ डिफेक्ट हो सकता है, कारण हमने देखा ये पोर्शन और ये पोर्शन का डिस्टेंस जो है वो हंड्रेड है, हंड्रेड हमने रेंज रखा था हमारा ऑब्जेक्ट का थिकनेस, मतलब ये आपका इनिशियल है, ये हमारा फाइनल है, ये हमारा फाइनल है, मतलब ये दोनों तो क्लियर हो गया जी इसका हाइट शो कर रहा है। तो ये क्या है, एक बार ये चीज क्या है इसको पता करने के लिए आपको ले आना है कर्सर। सबसे पहले हमने इसको इसको फ्रीज करना होता है, ये फ्रीज कर दिया, ये हमारा डिस्प्ले में आ गया। इसके बाद उसको प्रॉपर तरीके से टेस्ट करके देखना है कि वो क्या है। जो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं बताने वाला हूं ये प्रो के लेके कैसे यूज किया जाता है, इसका होल कैसे पता करना है, एंगल प्रो कैसे यूज करना है, जो तीनों प्रो कोड अलग अलग डेफिनेशन के थ्रू मैं आपको बताने वाला हूं ultrasonic testing मशीन। दोस्तों मेरा रिक्वेस्ट है, मेरा वीडियो अच्छा लगे जरूर कमेंट भेजिए दोस्तों, यही हमारा रिक्वेस्ट है, प्लीज अच्छा लगे जरूर कमेंट भेजिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा था इसलिए दोस्तों वीडियो को मैं स्टेप में चेंज कर दिया हूँ। प्रो डिटेक्टर लेके एक वीडियो बनाऊंगा, T R transmission and receiver लेके एक बनाऊंगा, और एंगल प्रो में कैसे रीडिंग लिया जाता है तो ही बना। कारण कोई भी ऑब्जेक्ट है जिसमें तीनों चीज अप्लाई करने के बाद ही उसका फाइनल डिसीजन होता है जी ये है क्या, डिफेक्ट है तो कौन सा डिफेक्ट है, उसका एरिया कैसे डिसाइड होता है, कितना गहरा में है, कितना एरिया में है, हर चीज पता लगता है। थैंक यू दोस्तों, आज के लिए नेक्स्ट वीडियो, थैंक यू।